अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ Chicken Bread Pocket बनाने की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे पेन पैन में डाल दिया है ऑयल। ऑयल के गर्म होते ही इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून कद्दूकस किया हुआ अदरक और हाफ़ टी स्पून कद्दूकस किया हुआ लहसुन और इसे थर्टी सेकेंड के लिए फ्राई कर लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। अदरक लहसुन को हमने भून लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे चिकन। हमने यहाँ पे 300 ग्राम लिया है चिकन का कीमा, इसे ऐड कर देंगे इसमें। और अब हम चिकन को भूनेंगे चार से पाँच मिनट के लिए। जैसे जैसे हम भूनेंगे चिकन का कलर चेंज होगा। तो यहाँ पर चिकन को हमने भून लिया है। आप देख सकते हैं चिकन के चंक्स रेडी हो गए हैं। हमने इसे अच्छे से भून लिया है। अब इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। तो हाफ़ टी स्पून इसमें डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून डालेंगे सफ़ेद मिर्च का पाउडर और एक चौथाई चम्मच डालेंगे इसमें लाल मिर्च का पाउडर और डाल करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे नमक और मसालों के साथ चिकन को भूनेंगे दो से तीन मिनट के लिए। यहाँ पे हमने अच्छे से कुक कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे सॉस। तो वन टीस्पून ऐड करेंगे टमाटो सॉस, वन टीस्पून ही ऐड करेंगे ग्रीन चिली सॉस और दो टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे मेयोनीज़। और सॉस को डालने के बाद चिकन को ना बस मिक्स करना है। यहाँ पर हमने इसे मिक्स कर लिया है सॉस के साथ। अब इसमें ऐड करेंगे कुछ वेजीज। तो यहाँ पे हमने शिमला मिर्च, गाजर और प्याज लिया है एक एक छोटी साइज़ की और इसे कट कर लिया है। इसे डाल देंगे चिकन में और वेजीज को डालने के बाद हमें इसे बहुत कुक नहीं करना है, बस डेढ़ से दो मिनट के लिए इसे कुक करेंगे ताकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे देखिए हमने इसे कुक कर लिया है, स्टफिंग रेडी है। अब हम जो है फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। और अब हमने यहाँ पे देखिए दो ब्रेड लिया है। दो ब्रेड को इस तरह से रख देंगे और इसे रोलर पिन के हेल्प से इस तरह से बेल लेंगे। दोनों ही ब्रेड जो है इस तरह से जब एक साथ रख के बेलेंगे ना अच्छे से चिपक जानी चाहिए। और अब इसमें इसे जो है कट करेंगे हम। ग्लास की हेल्प से हम इसे कट कर रहे हैं, आप कुकी कटर से भी कट कर सकते हैं। और इसी तरीके से सारा हम कट कर लेंगे। और ये जो ब्रेड है ना इसके एजेस इसको फेंकेंगे नहीं, इसके क्रम्स हम रेडी कर लेंगे। यहाँ पे ब्रेड रेडी है, दो अंडे को हमने फेंट करके ले लिया है और साथ ही साथ हमने ब्रेड क्रम भी ले लिया है। तो सबसे पहले जो है ब्रेड को लेंगे और अंडे में इसे अच्छे से डिप कर लेंगे और फिर इसे ब्रेड क्रम में डाल देंगे और अच्छे से इसे ब्रेड क्रम से कोट करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए रेडी हो गया। इसी तरीके से हमने सारी ब्रेड को कर लिया है रेडी। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पे तेल गरम कर लिया था। तेल अच्छे से गर्म है तो इसमें ऐड कर देंगे ब्रेड को और इसे जो है हमें हर साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई करना है। फ्लेम को हमने मीडियम ही रखा है। तो यहाँ पर ही आप देख सकते हैं जैसे जैसे ये ब्रेड फ्राई होती है ना, वैसे वैसे फूलती जाती है। इस तरीके से जो हम ऑयल इसके ऊपर कंटिन्यूसली डालते जा रहे हैं और यहाँ पे ये ब्रेड बिल्कुल अच्छे से ब्राउन हो चुकी है तो अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरीके से सारी ब्रेड को जो है हम फ्राई करके रेडी कर लेंगे। देखिए हमने रेडी कर लिया है और अब जो है इसे कट करेंगे इस तरह से चाकू की हेल्प से और सारी ही ब्रेड को जो है इस तरह से कट कर लेंगे। यहाँ पे ब्रेड को कट कर लिया, अब स्टफिंग इसमें डाल देंगे। तो जो हमने चिकन की स्टफिंग रेडी किया था ना, उसे इस ब्रेड में हम डाल देंगे और इसे भर भर के स्टफिंग डालेंगे ताकि इसका बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आए। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो बस यहाँ पे हमने स्टफिंग डाल दिया है। यहाँ पे ये Chicken Bread Pocket बन कर के तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, आप ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।